आप दो शिर्ट लीजिए, ठीक है? दोनों धुली हुई साफ शिर्ट्स, एक को गोल मोल कीजिए और इसे तीन दिन के लिए रखिए, दूसरी सफाई से फोल्ड करके वहां रखिए, तीन दिन बाद मैं नहीं जानता कि उन्होंने आपको बताया की नहीं, निश्चित हिया आपके माता पिता ने आपको बताया होगा अपने कपड़े अच्छे से घड़ी करके रखने चाहिए, अपना बिस्तर और चादर अच्छे से घड़ी करके रखना चाहिए ये आपके जीवन में एक अंतर लाता है इस देश में हमेशा हमें ये बोला गया सुभे सो कर उठने के बाद अगर आपने अपना बिस्तर अच्छे से घड़ी करके नहीं रखा तब शैतान आएंगे और उसके उपर नाचेंगे प्रेट आएंगे और उसके उपर नाचेंगे और जब आप अगले दिन उस तरह के बिस्तर पर सोने के लिए जाते हैं ये आपके जीवन पर असर डालता है और ये एक द्वनवात्मक तरीका है इसे व्यक्त करने का और ये सच है हम जिसे शैतान या प्रेट कहते हैं वो जीवन का नकारात्मक रूप है हम जिसे दिव्य कहते हैं वो जीवन का सकारात्मक पहलू है वो जो आपको सहारा देता है आपको समरिद करता है वो दिव्य है जो आप पर नकारात्मक असर डालता है वो शैतान है तो बस ये कागस, अगर आप बस इसे मरोड कर रख दें, ये उर्जा के नकारात्मक रूप को अकरशित करता है अगर आप इसे ठीक से फोल्ड करके रखते हैं, ये सकारात्मक हो जाता है इसी लिए किसी चीज से हर एक चीज तक घर कैसा होना चाहिए, कहां पर क्या रखना चाहिए तो मैं नहीं जानता है इन दिनों ये सब खत्म हो रहा है, हम modern aesthetics को अपना रहे हैं वरना अगर मेरी दादी यहां होती, हर एक चीज कहां पर क्या होना चाहिए, हर चीज एक खास तरीके से होती अगर आप घर में जाएं तो शायद आप देखेंगे, अगर आपकी माँ एक पारंपरिक महौल से आई हैं अगर आप रसोई में जाएंगे, हमेशा नमक और इमली एक साथ रखे होंगे, कभी भी अलग नहीं होंगे क्या आप ये जानते हैं? क्या ऐसा है? ये अभी तक कायम है? हाँ ये सारी जागरुकता दुर्भाग्य से बस परंपरा बन गई ये सुन्दर है कि ये एक परंपरा बन गई लेकिन लोगों को जरूरी समझ दिये बिना ऐसा क्यूं? बस ऐसे करो, ऐसे करो, कुछ समय बात कोई आकर कहता है, मैं ऐसे क्यूं करूं? मैं एमली अपने सिर पर रखूँगा, नमक कहीं और ये ऐसे काम नहीं करता है आप किस तरह से रहते हैं, इन सब चीजों का उस पर कुछ असर पड़ता है हर चीज कैसे रखी जानी चाहिए तो ये देखने का विज्ञान है कि मनुष्य अपने उच्चेतम स्पंदन तक कैसे काम कर सकता है इस देश का एक सामान ये किसान भी इसके बारे में जानता है इसके बारे में जाने बिना वो बौधिक रूप से या चेतना से इस बारे में नहीं जानता लेकिन वो जानता है कि इसे ऐसे करना चाहिए क्योंकि योग की पूरी प्रणाली एक सांस्कृतिक फॉर्माट में बनाई गई और लोगों को दी गई थी क्योंकि लोगों ने इस धर्ती के हर मनुष्य को हर पहलू सिखा पाने की अव्यावाहरिकता देख ली थी तो इसे सांस्कृतिक बना दीजिए और उन पर छोड़ दीजिए मैं देखना चाहता हूँ कि अगली कुछ पीडियों के बाद जैसे कोई माँ अपने बच्चों को दातों को ब्रश करना सिखाती है वैसे उनके जीवन में योग आ जाए पहले ऐसा ही होता था जब अगस्त्यमुनी ने पूरे दक्षणी उपद्वीप में ये किया था कि हर घर में हर व्यक्ति को ये समझ थी कि इस जीव को उसकी परम संभावना तक पहुचाने के लिए क्या करना है तो इन चीजों के लिए वे जागरुक थे इस तरह की आसान चीजें आप मेंसे कई लोग जो छे महीनों से आसनों का आभ्यास कर रहे हैं आप इसे अनुभव कर सकते हैं आप दो शर्ट लीजिए ठीक है दोनों धुली हुई साफ शर्ट्स एक को गोल मोल कीजिए और इसे तीन दिन के लिए रखिए दूसरी सफाई से फोल्ड करके वहां रखिए तीन दिन बाद एक को पहनिए अपनी आखे बंद कीजिए और इसे महसूस कीजिए बस देखिए कि कैसा महसूस होता है वो बहुत अलग होती है तो जीवन में हर पहलू लाया गया तो आप जिसे इस संस्कृती की तरह देखते हैं क्योंकि इस धर्ती पर कोई इश्वर नहीं है, इस धर्ती पर कोई धर्म नहीं है, ये बस एक तरह का विज्ञान है जिसे संस्कृती की तरह प्रवाहित किया गया, कई विकृतियों की वज़े से वो विज्ञान पूरी तरह विक्रित हो गया. पूरे समाज में इसे फिर से स्थापित करना आसान नहीं होगा. हम इसे कम से कम कुछ लोगों में फिर से स्थापित करना चाहते हैं. इस उमीद से कि वो कभी भविश्य में इसे बाकी लोगों तक ले जा सकेंगे. अगर हम ऐसे हजार लोग बनाते हैं जो वाकई ग्रहन करें, समझें और उस तरह से रहें, मैं निश्चित ही मानता हूँ कि ये हजार लोग लाखों लोगों तक पहुँच सकते हैं. वो लाखों लोग कई लोगों के लिए ये कर सकते हैं और वो कई लोगों को तयार कर सकते है जो इसे ग्रहन करने में सक्षम हो और ये सब किया जा सके